क्या आपने भी इस चिड़िया की आवाज़ में छुपी किसी दर्द या संवेदना को महसूस किया? अपने अंडे बच्चों की सुरक्षा और अपने अस्तित्व को लेकर हमेशा सशंकित रहने वाली यह चिड़िया, जिसे टिटहरी, टिटरी, टिटौरी या इंग्लिश में red wattled lapwing भी कहा जाता है, अपने आसपास के जीव जंतुओं से अपनी भाषा में चिल्ला चिल्ला कर पूछती है, did you do it, did you do it, or do it, or do it. मतलब क्या यह तुमने किया, क्या यह आपने किया, या तुमने किया, या तुमने किया। ये चिड़िया ऐसा क्यों करती है और हम सबसे ऐसा प्रश्न क्यों पूछती है? जय हिंद मित्रों, स्वागत है आपका अपने इस ज्ञान विज्ञान से संबंधित YouTube channel पर। मित्रों, आज हम पक्षी जगत की इस महत्वपूर्ण और बेहद रहस्यमयी चिड़िया से जुड़ी ढेर सारी मान्यताओं और उन मान्यताओं के वैज्ञानिक आधार पर चर्चा करने वाले हैं। तो अंत तक बने रहिए मेरे साथ और इस चिड़िया से जुड़ी हर रोचक तथ्य का आनंद लीजिए। वास्तव में यह खूबसूरत चिड़िया जंतु जगत के कार्डेटा संघ के पक्षी वर्ग से संबंधित है, जिसका जीव वैज्ञानिक नाम वैलेनस इंडिकस है। लगभग 33 से 35 सेंटीमीटर लंबी इस चिड़िया का उदर भाग सफ़ेद रंग का होता है, जबकि इसका सिर, वक्ष तथा गर्दन काले रंग का होता है। इसकी आंख के सामने एक छोटा सा किरमिची या लाल रंग का मांसल पिंड होता है, जिसके कारण यह पक्षी दूर से ही आसानी से पहचानी जा सकती है और इसी वजह से इसका नाम रेड वॉटल्ड पड़ा। इसकी प्रत्येक आंख से एक चौड़ी सफ़ेद पट्टी गर्दन के पूरे पार्श्व से होते हुए सफ़ेद उदर भाग तक फैली होती है। टांगें अपेक्षाकृत लंबी और पीले रंग की होती है। टिटहरियाँ अधिक ऊंचाई तक नहीं उड़ पाती हैं और इसी कारण इनको पेड़ों पर बैठते हुए नहीं देखा गया है, लेकिन ये अपने पैरों से तेज दौड़ लगाती हैं और इनके चलने का ढंग बेहद निराला होता है, जिसमें इनका सर और पूंछ ऊपर नीचे होता है। टिटहरियों के इस व्यवहार को टिटेरिंग कहा जाता है। टिटहरियों सहित जितने भी ग्राउंड ड्वेलिंग बर्ड्स अर्थात जमीन पर रहने वाले पक्षी होते हैं, उनमें यह गुण पेड़ों पर जीवन यापन करने वाले पक्षियों से आवास और भोजन की प्रतिस्पर्धा या कंपटीशन से बचने के लिए जैव विकास के क्रम में विकसित हुआ और इसी कारण इनमें लंबी टांग और तेज दौड़ने की प्रवृत्ति का विकास हुआ, ताकि ये अपने शिकार को तेजी से दौड़ाकर पकड़ सकें। सामान्यतः ये पक्षी जोड़े में पाए जाते हैं तथा कभी-कभी छोटी-छोटी टोलियों या झुंड के रूप में तालाब, तलैयों, पोखरों और जलमग्न खेतों के निकट आसानी से दिखाई दे सकते हैं। कीट, घोघे, केचुए तथा निम्न श्रेणी के अकशेरुक जंतु इस चिड़िया के भोजन होते हैं।
इस चिड़िया के साथ जुड़ी पहली महत्वपूर्ण बात यह है कि ये अपने भोजन के लिए या कीड़े मकोड़ों को खाने के लिए तथा अपने अंडे और बच्चों की सुरक्षा के लिए अन्य दूसरी चिड़ियों के विपरीत ये रात में भी जागृत रहती है और सक्रिय रहती है। बाहरी बनावट के आधार पर नर और मादा टिटहरी में बाहर से कोई अंतर नहीं होता है। अन्य पक्षियों की ही तरह नर और मादा टिटहरी का मिलन होता है। इसको आप इस स्लाइड में देख रहे हैं। इसमें प्रजनन का समय मार्च से अगस्त के दौरान होता है। ये जमीन को मामूली सा खोदकर अथवा थोड़े से कंकड़ों और बालों से घिरे एक गड्ढे में घोंसला बनाते हैं तथा धरती पर बनाए अपने घोंसले या नेस्ट में मादा टिटहरी दो से चार नाशपाती के आकार के अंडों को देती है। इनके अंडों का रंग मिट्टी के रंग से मिलता जुलता है या कंकड़ पत्थर के रंग के जैसा होता है। अंडों का ऐसा रंग होने के कारण शिकारी जंतुओं की नज़र इनके अंडों पर नहीं पड़ती है और इनके अंडे शिकारी जंतुओं जैसे कुत्ता और बिल्ली से सुरक्षित रहते हैं। इनके अंडों को सबसे ज़्यादा खतरा ग्रेजिंग एनिमल या घास चरने वाले जंतुओं जैसे गाय, भैंस, भेड़, बकरी इत्यादि से होता है और भारी संख्या में टिटहरियों के अंडे इन जंतुओं के पैरों के नीचे आने से नष्ट हो जाते हैं। जैसे ही ये जंतु इनके घोंसलों के करीब पहुंचते हैं, टिटहरियाँ खतरा भांपकर तेजी से चिल्लाने लगती हैं तथा शोर मचाने लगती हैं तथा इनके अंडों के नष्ट होने के बाद titahariya did you do it तथा did you जैसी चीर परिचित ध्वनियाँ उत्पन्न करने लगती हैं। जानकारों के अनुसार अंडों के नष्ट होने के बाद टिटहरियाँ दुखी होकर चिल्ला चिल्लाकर सबसे पूछती रहती हैं कि did you do it, अर्थात क्या तुमने ये किया, या do it या तुमने किया, और इसी कारण इसे did you do it bird भी कहते हैं। यहाँ पर हम टिटहरियों के अंडों से जुड़ी दो बहुत ही महत्वपूर्ण मान्यताओं की चर्चा करने वाले हैं, जिसमें से पहली मान्यता ये है कि टिटहरियाँ चूँकि नदी और ताल तलायों के आसपास ही रहती हैं और इस कारण जब ये अपनी अंडे गड्ढों या किसी निचले स्थान पर देती हैं तब ऐसा माना जाता है कि उस साल बारिश कम होगी, और जब ये अपने अंडे ज़मीन पर किसी ऊंचे स्थान या खेतों की मेड़ों पर देती हैं तो उस साल प्रचुर मात्रा में वर्षा होने की संभावना होती है। जी हाँ मित्रों, ये बात पूर्णतः सत्य है और ये वैज्ञानिक शोध का विषय भी है। वैज्ञानिक भी इस बात को मानते हैं कि टिटहरियों सहित कुछ पक्षियों में मौसम के बारे में पूर्वानुमान लगाने की अद्भुत क्षमता होती है। हमारे भारतीय किसान टिटहरियों के अंडों को देखकर वर्षा का पूर्वानुमान लगाते आ रहे हैं तथा खेतों की जुताई करते समय यदि इनको टिटहरियों के अंडे दिख जाएं तो ये उस जगह की जुताई नहीं करते हैं, अर्थात ग्रामीण क्षेत्रों में किसान titahari ke ande को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। टिटहरियों के अंडों से जुड़ी जो दूसरी बेहद महत्वपूर्ण मान्यता है वह यह है कि टिटहरियाँ अपने अंडों को सेने के बाद उन अंडों को एक बेशकीमती paraspatthar की सहायता से तोड़ते हैं, तब जाके इनके अंडों में से बच्चे निकलते हैं। जी हाँ मित्रों, वही paraspatthar जिसके स्पर्श से लोहा भी सोना में बदल जाता है। इस मान्यता की वैज्ञानिक सच्चाई क्या है, आइए देखते हैं। नर और मादा टिटहरियाँ दोनों ही अपने अंडों को इनक्यूबेट या सेने का कार्य करते हैं तथा ये बहुत ही सतर्कता एवं सजगता से 28 से 30 दिनों तक अपने अंडे को सेने का कार्य करते हैं। टिटहरियाँ बाहरी आक्रमण के प्रति निरंतर सजग रहती हैं और खतरा भापते ही शोर मचाने लगती हैं। यही नहीं, किसी संभावित खतरे के प्रति बेहद सतर्क यह चिड़िया शिकारी जंतुओं द्वारा हमला होने पर तुरंत मरने का नाटक कर लेती है। मई और जून महीने के भीषण गर्मी में जब ये अपने अंडों को से रहे होते हैं, उस वक्त दोपहर के समय जब सूर्य का ताप सबसे ज़्यादा होता है, तब नर पक्षी मादा पक्षी को हटाकर अंडों को सेने का कार्य खुद करता है और इस बीच मादा पक्षी अपने भोजन के प्रबंध में लग जाती है। अपने अंडों को गर्मी से बचाने के लिए तथा अंडों में पानी की कमी को रोकने के लिए यह चालाक चिड़िया पास के ताल तलैया में जाकर अपने शरीर की अधर भाग को खूब भिगा लेती है तथा अपने परों में पानी को संरक्षित कर अंडों के ऊपर आकर बैठ जाती है। 28 से 30 दिनों पश्चात इनके अंडों की हैचिंग होती है, अर्थात अंडों में से बच्चे निकलते हैं और यह प्रक्रिया सामान्य चिड़ियों की तरह ही होती है। मतलब अंडों में बच्चों का पूर्ण विकास होने के बाद ये बच्चे अपनी चोंच की सहायता से अंडों के ऊपरी खोल को या सेल को भीतर से ही धीरे-धीरे तोड़कर खुद बाहर आ जाते हैं और इस काम में कभी-कभी इनके माता-पिता भी मदद कर देते हैं। फिलहाल अंडों को paraspatthar से तोड़ने की बात कोरी कल्पना है और इसका कोई भी वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है। आप सभी दर्शकों से ये विनम्र निवेदन है कि paraspatthar के चक्कर में पड़कर आप titahari ke andon को कोई हानि न पहुंचाएं, क्योंकि इंटरनेट पर ऐसी ढेर सारी जानकारियां मौजूद हैं जिसमें यह बताया गया है कि टिटहरियाँ अपने अंडों को तोड़ने के लिए paraspatthar का इस्तेमाल करती हैं और यह paraspatthar यदि हमें मिल जाए तो हम बहुत अमीर बन सकते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। अंडों में से चूजे निकलने के कुछ ही समय बाद चूजे तेजी से चलने लगते हैं। चूजों को शिकारियों से बचाने के लिए इनके माता-पिता इनको गहरी घास में ले जाते हैं तथा इनको एक छद्म आवरण में रखते हैं। इनके माता-पिता के द्वारा इनकी सुरक्षा का पूरा प्रबंध किया जाता है और खतरे का आभास होते ही ये जोर-जोर से चिल्लाकर चूजों को सचेत कर देते हैं। इनके चूजे भी अपने माता-पिता की तरह खतरे के समय मरने का स्वांग बखूबी कर लेते हैं। टिटहरियों से जुड़ी एक बेहद ही दिलचस्प बात यह है कि हमारे देश में ऐसा माना जाता है कि टिटहरी पक्षी अपने पैरों को आसमान की तरफ करके सोता है, क्योंकि इसको आसमान के टूटने का डर हमेशा बना रहता है और इसके अंडे फूट न जाएं, इसलिए पैरों से आसमान को रोक कर सोता है। और इसी कारण हिंदी में एक कहावत प्रसिद्ध है कि टिटहरी से आसमान थम जाएगा।
और इसका प्रयोग तब किया जाता है जब कोई व्यक्ति अपनी शक्ति या क्षमता से परे कोई कार्य करता है। फिलहाल यह केवल कहावत है, इसमें कोई वास्तविकता नहीं है। जबकि आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि अपने अंडे और बच्चों की देखभाल के समय यह पक्षी दिन रात 24 घंटे हमेशा जागृत, चौकन्ना, सजग और सक्रिय बनी रहती है। यहाँ सोने का कोई प्रश्न ही नहीं है। ठंडक के दिनों में यह एक पैर पर विश्राम करती है और एक पैर को मोड़कर अपने परों में छुपाए रखती है ताकि इसका पूरा शरीर गर्म बना रहे। इस प्रकार यह एक केवल कहावत है, यथार्थ नहीं। मित्रों, बढ़ते प्रदूषण और टिटहरियों के प्राकृतिक आवास पर हमारे अतिक्रमण के कारण अपने अस्तित्व पर आते हुए संकट को देखकर आज यह खूबसूरत चिड़िया संकटग्रस्त हो गई है और did you do it के रूप में हम सबसे यह प्रश्न कर रही है। तो मित्रों, आइए टिटहरियों के प्राकृतिक आवास, उसके अंडे और बच्चों को हम बचाएं। जय हिंद।